हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो ये ज्ञान बिंदु gs accdamy वाले सर का bihar droga के लिए जो अभी प्रैक्टिस सेट चल रहा है, वो प्रैक्टिस सेट्स का आज हम ऑनलाइन जो सर का बैच चल रहा है ऑनलाइन पेड बैच के लिए, उसका आज हम mock test 1 लेके आए हैं। ऑफलाइन वाले तो बहुत सारे सेट उपलब्ध हैं आप लोगों के पास, लेकिन ये ऑनलाइन है जो सिर्फ और सिर्फ पेड बैच के लिए होता है, तो उसी का आज हम set:-1 लेके आए हैं। तो अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पर डे हम एक प्रैक्टिस सेट आप लोगों के लिए पेड बैच का लेके जरूर आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। पहला क्वेश्चन है कि रूस जापान युद्ध कब हुआ था? तो रूस और जापान के बीच जो युद्ध हुआ था ये हुआ था 1904 से लेके 1905 में। ऑप्शन आपका ए सही, सॉरी ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। रूस जापान युद्ध कब हुआ था? 1904 से 1905 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष जो थे वो आपके हो जाएंगे माओत्से तुंग। ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, माओत्से तुंग। ये जो चीनी साम्यवादी गणतंत्र के प्रथम अध्यक्ष थे। तीन नंबर क्वेश्चन है कि आसियान संगठन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इसमें पहला कथन दिया है कि आसियान दक्षिण पूर्व एशिया राष्ट्रों का संघ है। इसकी स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। इसका केंद्रीय सचिवालय जाकार्ता इंडोनेशिया में है। तो आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा एक, दो, तीन, ये तीनों आपका कथन बिल्कुल सही है। आसियान जो है वो दक्षिण पूर्वी एशिया राष्ट्रों का संघ है और आसियान का स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था और इसका केंद्रीय सचिवालय जाकार्ता इंडोनेशिया में है। चार नंबर क्वेश्चन है, यूरोपियन यूनियन का पार्लियामेंट कहाँ अवस्थित है? तो यूरोपियन यूनियन का पार्लियामेंट जो अवस्थित है ये आपका हो जाएगा लग्जमबर्ग। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, लग्जमबर्ग में है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि सल्तनत कालीन कर व्यवस्था के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो सल्तनत सल्तनतकालीन कर व्यवस्था के संदर्भ में जो कथन सही है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी जजिया गैर मुसलमानों पर धार्मिक कर था, बिल्कुल सही है। जाकात जो था वो मुसलमानों का धार्मिक कर था और खराज गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि था, भूमि कर था। तो ये आपका तीनों सही आंसर हो जाएगा सल्तनत कालीन के बारे में। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि मृदा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जलोढ़ मृदाएं नाइट्रोजन से समृद्ध होती है, काली मृदाएं लौह एवं चूने से समृद्ध होती हैं परंतु नाइट्रोजन से हीन होती हैं, लेटेराइट मृदाएं लौह एवं एल्युमिनियम से समृद्ध होती हैं परंतु नाइट्रोजन और पोटेशियम, पोटेशियम से हीन होती है। तो इसमें कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग कर उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसमें दो और तीन जो है वो बिल्कुल सही है। एक जो है ये जलोढ़ मृदाएं नाइट्रोजन से समृद्ध, ये गलत है।
अगला क्वेश्चन है सात नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी एक कृत्रिम झील है? कोडाइकनॉल तमिलनाडु में है, कोलेरू आंध्र प्रदेश में है, नैनीताल उत्तराखंड में है, रेणुका हिमाचल प्रदेश में है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कृत्रिम झील कौन सा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोडाइकनॉल जो तमिलनाडु में है वह एक कृत्रिम झील है। अगला क्वेश्चन है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। पहाड़ी और राज्य का नाम दिया हुआ है, तो गारो जो है ये कहाँ की पहाड़ी है ये पूछा जाएगा, तो गारो मेघालय की हो जाएगा। यहाँ सबसे पहले हम ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन से टिक कर लेंगे। तो नाइन का बी आंसर हो जाएगा बी, एक दो तीन चार सीक्वेंस वाइज इसका सही आंसर है। एक बार यहाँ पे भी देख लीजिए, सीक्वेंस वाइज आंसर है। गारो का क्या है? मेघालय है, मीरी तमिलनाडु राज्य का है, कोलमई मलाई अरुणाचल प्रदेश का है और डालमा जो है वो झारखंड का है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि गोडाम्बना लैंड के टूटने का क्रम प्रारंभ हुआ परमियन युग में, क्रिटेशियस युग में, जुरेसिक युग में, ट्राइसिक युग में। तो गोडाम्बना लैंड के टूटने का पूछ रहा है तो जुरेसिक युग में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। मिलान करे, समाचार पत्र और संपादक का नाम दिया हुआ है। तो सबसे पहले बंगाल गजट, बंगाल गजट किसका है? जेम्स अंगस्टन हिक्की का है। एक का तीन हो जाएगा आपका, इसमें सही आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, एक मिनट, आपका आंसर इसमें डी हो जाएगा, एक का तीन हो जाएगा। जेम्स अंगस्टन हिक्की, बंगदूत राजा रोहम, राजा राम मोहन राय, उदंत मार्तंड, जुगल किशोर शुक्ल और हिंदू पैट्रियोट गिरीश चंद्र घोष। ये आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है किसका मिलान गलत है? Abhyuday Madan Mohan Malviya, Hamdard Mohammad Ali, life divine Aurobindo Ghosh, Som Prakash Dayanand Saraswati. तो इसमें से मिलान सही पूछ, मतलब मिलान गलत पूछा जा रहा है, तो इसमें जो गलत हो जाएगा सोम प्रकाश जो है वो दयानंद सरस्वती की नहीं है, ऑप्शन आपका डी इसमें गलत आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मर्डेका कप का संबंध किस खेल से है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फुटबॉल। मर्डेका कप का संबंध जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। विलियम कर्जन वाइली की हत्या करने के आरोप में किस क्रांतिकारी को बंदी बनाया गया था? तो मदन लाल धिंगरा को, करतार सिंह सराभा को, आनंद कन्हारे को, हरि किशन को। तो आपका सही आंसर होना चाहिए यहाँ पे मदन लाल धिंगरा को जो है वो विलियम कर्जन वाइली की हत्या करने के आरोप में क्या कर दिया गया था? बंदी बनाया गया था। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो डाउन्स उष्णकटिबंधीय घास का मैदान, स्टेपीज शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान, शेलवास उष्णकटिबंधीय घास का मैदान, टैंगा शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान। तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शेलवास उष्णकटिबंधीय घास का मैदान, ये जो है सुमेलित बिल्कुल नहीं है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका की वृद्ध झीलों को पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Ontario, Erie, Huron, Michigan, Superior. Ontario, फिर ईरी, फिर ह्यूरॉन, फिर मिशिगन, फिर सुपीरियर। ये जो संयुक्त राज्य अमेरिका के वृद्ध झीलों को पूरब से लेकर पश्चिम की ओर का सही क्रम है। ऑप्शन इसका सी आंसर सही है।
सोलह नंबर क्वेश्चन है कि भारत निम्नलिखित में से समाजवाद के किस स्वरूप को अपनाया गया है? फेबियन समाजवाद, साम्य समाज, साम्यवाद समाजवाद, लोकतांत्रिक समाजवाद, सर्वहारा वर्ग समाजवाद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सर्वहारा वर्ग का समाजवाद। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी रीति नागरिकता प्राप्त करने की रीति नहीं है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विदेशी नागरिकता या दोहरी नागरिकता। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? औरंगजेब के गुरु मीर मोहम्मद हकीम थे। गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने सत्रह सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में दिल्ली में करवा दी थी। शाह बुलंद इकबाल के रूप में दारा शिकोह जाना जाता है। सामूगढ़ का युद्ध औरंगजेब तथा गोलकुंडा के शासक के बीच हुआ था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि सामूगढ़ का युद्ध औरंगजेब तथा गोलकुंडा शासक के बीच हुआ था। ये कथन जो है असत्य है, बाकी तीनों सही है। अगला है, तीसरा संगम सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो तीसरा संगम सम्मेलन की अध्यक्षता जो किए थे वो किए थे नक्कीरर। कौन किए थे? नक्कीरर। एक तमिल साहित्य सम्मेलन है ये, जिसकी अध्यक्षता नक्कीरर किए थे। किसका मिलान गलत है? प्रमुख संप्रदाय और संस्थापक दिया हुआ है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि मिलान जो है गलत है, तो इसमें जो हो जाएगा राम भक्त वल्लभाचार्य जी आपका गलत आंसर दिया हुआ है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। बरकड़ी नामदेव सही है, श्री वैष्णव रामानुज बिल्कुल सही है, परमार्थ रामदास का, राम भक्त वल्लभाचार्य का नहीं है। अगला है किसका मिलान गलत है? आतंकवाद विरोधी दिवस 18 मई, विश्व शिक्षक दिवस 5 अक्टूबर, संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर, विश्व ऊर्जा संरक्षण दिवस 14 दिसंबर। तो पूछा रहा है मिलान गलत किसका है? तो ए जो हो जाएगा आतंकवाद विरोधी दिवस 18 मई, ये मिलान गलत है। भारत के संविधान की उद्देशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन से सही है? तो उद्देशिका में पहला संकल्प दिया हुआ है कि उद्देश्य संकल्प जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तावित किया गया था और संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था, जो अंततः उद्देशिका बना। सेकंड दिया है उद्देशिका का विचार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तीसरा है समाजवादी पंथ निरपेक्ष शब्द बयालीसवें संविधान संविधान संशोधन 1976 में अपनाया गया। और चौथा है उद्देशिका भारत के नागरिकों के मूल अधिकारों को समाहित करता है। तो इसमें जो सही हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक मिनट, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। एक दो तीन ये तीनों सही है, चार जो है वो सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किन अनुच्छेद में है? तो न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति जो है ये आपका आर्टिकल हो जाएगा डी तेरह, बत्तीस और दो सौ छब्बीस। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता है? तो हिंदू शब्द सम्मिलित नहीं करता है पारसियों को। 25 नंबर क्वेश्चन है कि किस संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों को मूल अधिकारों के अनुच्छेद 14, 19, 31 पर वरीयता दी गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बयालीसवां। बेसाल्ट चट्टान के रूपांतरण के बाद कौन से चट्टान का निर्माण होता है? तो बेसाल्ट चट्टान के बाद जिस चट्टान का निर्माण होता है वो है एफी एम्फीबोलाइट। ऑप्शन आपका सी सही आंसर है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, भारत के प्रमुख ज्वालामुखी पहाड़ी या पर्वत के संदर्भ में किसका मिलान गलत है? तो इसका सही आंसर नारकोंडम निकोबार, ये मिलान गलत है। बाकी धीनोधर पहाड़ी गुजरात में है, घोसी पहाड़ी हरियाणा राजस्थान, बरातंग अंडमान द्वीप बिल्कुल सही है। डी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। मिलान करें integral coach factory Kapurthala, Bharatiya earth mix movers limited Varanasi, diesel locomotive works Bengaluru, rail coach factory Perambur Chennai. तो इसमें सही आंसर पूछा जा रहा है ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। इसमें हो जाएगा ए का चार हो जाएगा। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है पेरामपुर पेराम्बूर चेन्नई में है। उसके बाद भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड ये हो जाएगा आपका बेंगलुरु में। उसके बाद डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये हो जाएगा वाराणसी में और रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला। अगला क्वेश्चन है, NALCO national aluminium company limited की स्थापना में सहयोगी देश कौन सा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रांस। नाल्को की स्थापना में सहयोगी देश फ्रांस था। जनहित याचिका यानी पीआईएल कहाँ पर प्रस्तुत की जा सकती है? तो पीआईएल जो है ये उच्च न्यायालय एवं सर्वोच्च न्यायालय दोनों में अपील की जा सकती है। लोकसभा अध्यक्ष को कैसे हटाया जाता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अवस्फीति का उपयुक्त वर्णन करता है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वह अर्थव्यवस्था के वित्तीय तथा वास्तविक क्षेत्रों में आई सतत मंदी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी थ्री नंबर, सॉरी इसका आंसर हाँ यहाँ दिया हुआ है थर्टी थ्री कि संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा केंद्र व राज्यों के मध्य विषयों के विभाजन हेतु तीन सूचियां का प्रावधान है। तो आर्टिकल यहाँ पे दिया हुआ है आर्टिकल 244, 246, 248, 250। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आर्टिकल 246 के अंतर्गत तीन सूचियों का वर्णन है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 344 के तहत प्रथम राजकीय भाषा आयोग का गठन हुआ था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1955 में वीजी खेर की अध्यक्षता में आर्टिकल 344 के तहत प्रथम राजकीय भाषा आयोग का गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन है 35 नंबर, हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य पूछा जा रहा है तो इस काल में सिंचाई नहरों से की जाती थी, ये बिल्कुल आपका कथन जो है असत्य है।
बाकी सही है कि इस काल में खेती करने के लिए हल का प्रयोग किया जाता था। मोहनजोदड़ो में बुने हुए सूती कपड़े के टुकड़े का अवशेष मिला है और इस संस्कृति में नगर निर्माण में पक्की ईंटों का प्रयोग किया जाता था। आंसर आपका बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा उत्तरी प्रशांत महासागर की जलधारा नहीं है? तो उत्तरी प्रशांत की जलधारा नहीं है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक दो चार, एक दो और चार नहीं है, बाकी पेरू ठाडी जलधारा ये उत्तरी प्रशांत महासागर की जलधारा है। किसका मिलान गलत है? स्थलीय देश और देश क्षेत्र दिया हुआ है। शामल, फारस की खाड़ी, जोरन स्विट्जरलैंड, यामो फ्रांस, शिमुम अरब रेगिस्तान। तो मिलान गलत पूछा जा रहा है, तो आपका आंसर जो हो जाएगा इसमें सी, यामो फ्रांस, ये मिलान गलत है। बाकी सामल फारस की खाड़ी सही है, जोरन स्विट्जरलैंड सही है, शिमुम अरब रेगिस्तान सही है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत के स्थानीय कृषि के संदर्भ में सही मिलान करे। बेबर या डाहिया मध्य प्रदेश, कुरुबा झारखंड, पामालू मणिपुर, पामाडाबी उड़ीसा। तो सही आंसर पूछा जा रहा है, इसमें से मिलान करना है, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ए हो जाएगा। सही सभी का सही है। बेबर डाहिया मध्य प्रदेश का है, कुरुबा झारखंड राज्य में है, पमालू मणिपुर का है और पामाडाबी उड़ीसा में। वैदिक काल में वैदिक काल में दुहित्री निम्नलिखित किसके लिए प्रयुक्त होता था? तो दुहित्री जो था वो बेटी के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द था। तैमूर ने जब भारत पर आक्रमण किया उस समय दिल्ली पर किस वंश का शासन था? तो उस समय तुगलक वंश का दिल्ली पे शासन था जब भारत पे तैमूर ने आक्रमण किया था। अगला है अकबर की कल्याणकारी नीतियां को कालक्रमानुसार लगाइए। तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया, जजिया कर की समाप्ति, सती प्रथा पर रोक, शराब बिक्री पर रोक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक, एक दो तीन चार, क्रम वाइज बिल्कुल सही है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन किसान संघर्ष ब्रिटिश अफीम नीति का परिणाम है? फुल फुलागिरी धावा अठारह सौ इकसठ, विरसायत उलगुलान अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ, पवना विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर, मराठा किसान विद्रोह अठारह सौ पचहत्तर। तो आपका सही आंसर इसमें हो जाएगा फुलगुड़ी धावा अठारह सौ इकसठ जो है वो किसान संघर्ष ब्रिटिश अफीम नीति का परिणाम था। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लैंड होल्डर सोसाइटी और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के विलय से ईस्ट इंडियन एसोसिएशन का निर्माण हुआ। और सेकेंड है इंडियन एसोसिएशन ऑफ कोलकाता का उद्देश्य राजनीतिक शिक्षा को प्रोत्साहित करना था। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक जो है ये बिल्कुल सही है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित है? मुजफ्फर बम कांड खुदीराम बोस, दिल्ली संयंत्र केस रास बिहारी बोस, नासिक संयंत्र केस वसंत कुमार विश्वास। तो इसमें सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो जो है वो बिल्कुल सही है। नासिक संयंत्र केस बसंत कुमार विश्वास ये गलत है।
अगला क्वेश्चन है, पत्थर के टुकड़े को एक डोरी से बांधकर आर त्रिज्या की वृत्तीय कक्षा में घुमाया जाता है, जिसके केंद्र पर डोरी का दूसरा सिरा है। यदि डोरी टूटती है तो पत्थर क्या होगा? केंद्र से दूर जाएगा, केंद्र की तरफ जाएगा, एक स्पर्श रेखा के अनुदिश चलेगा, रुक जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि एक स्पर्श रेखा के अनुदिश चला जाएगा। 46 आर्किमिडीज के सिद्धांत बताता है कि जब कोई वस्तु द्रव में असंतः या पूर्णतः डूबी हुई हो तो वह विस्थापित द्रव के भार के बराबर एक उत्प्लावक बल का अनुभव करती है, जो विस्थापित द्रव के भार के बराबर होता है। निम्नलिखित में से किन परिघटनाओं या उपकरणों में से इस सिद्धांत का प्रयोग होता है? ड्राईमीटर, यूरेनियोमीटर, हाइड्रो भरा हाइड्रोजन भरा गुब्बारा जो हवा में ऊपर जा रहा हो, पौधे जिन्हें जड़ से पानी प्राप्त हो, या लैक्टोमीटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन चार, एक दो तीन और चार सही है, पांच जो है ये सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है, ध्वनि किसी माध्यम की चाल को प्रभावित करता है, प्रकाश की भांति ध्वनि भी किसी ठोस या द्रव की सतह से परावर्तित होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन, ये तीनों सही है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि किसी तेल सतह पर प्रक्षेपित प्रकाश तरंग सात रंगों को किस परिघटना के कारण दर्शाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, व्यतिकरण। व्यतिकरण के कारण किसी तेल सतह पर प्रक्षेपित प्रकाश तरंगें सात रंगों की परिघटना को दर्शाती है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रत्येक चुंबक के ऊपरी उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव होते हैं, बिल्कुल सही है। चुंबक को गर्म करने पर, चोट करने और ऊंचाई से गिराने पर चुंबक अपना गुण खो देता है, बिल्कुल सही है। स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर चुंबक सदैव उत्तर दक्षिण की दिशा में आकर रुकता है, ये जो है ऑप्शन आपका ये भी सही है। और कृत्रिम चुंबक एक ही आकार में बनाए जाते हैं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। ए ये जो है ये गलत है, एक ही आकार उसका आकार नहीं होता, वो किसी भी आकार का हो सकता है। प्राकृतिक चुंबक जो होता है उसका एक ही आकार होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एक प्रकार का विसरण जहां ठोस अथवा कोलाइड द्वारा जल को अवशोषित किया जाता है और जिसके कारण उनके आयतन में अत्यधिक वृद्धि हो जाती है, क्या कहलाता है? तो वो जो है वो अंतःशोषण कहलाता है। ऑप्शन आपका ए सही है। सुमेलित है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना भारत अठारह उन्नीस सौ बिरासी में, भारतीय आयात निर्यात बैंक 1955 में, भारतीय स्टेट बैंक 1988 में, राष्ट्रीय आवास बैंक 1935 में। तो पूछ रहा है कि सुमेलित है, तो एक सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। इसमें जो हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना 1935 में हुआ था, भारतीय आयात निर्यात बैंक उन्नीस सौ बिरासी में, भारतीय स्टेट बैंक 1955 में और राष्ट्रीय आवास का 1988 में स्थापना हुआ था।
समस्थानिक के अनुप्रयोग के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। यूरेनियम का समस्थानिक परमाणु भट्टी में ईंधन, कोबाल्ट का समस्थानिक कैंसर का कैंसर का उपचार, आयोडीन का समस्थानिक घेंघा रोग का उपचार। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। एक, दो और तीन ये तीनों सही है। सूची एक, सूची दो को सम्मिलित कीजिए। नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर चुनिए। तो देखते हैं सही कूट इसका क्या दिया हुआ है। इसमें दिया हुआ है अम्ल और पदार्थ का नाम जिसमें पाया जाता है। फॉर्मिक अम्ल, चींटी का डंक, कैल्शियम ऑक्साइड, चूने पानी, टार्ट्रिक साबुन, सोडियम हाइड्रोक्साइड, इमली और अंगूर। तो यहाँ पे जो टार्ट्रिक हो जाएगा इमली और अंगूर में हो जाएगा आपका सही, फॉर्मिक चींटी में सही होता है, सही है। उसके बाद आपका बच गया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एक दो चार तीन है ना, एक दो और चार तीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वोटिंग स्याही में निम्नलिखित में से किस रसायन का उपयोग होता है? तो वोटिंग स्याही में जो है वो सिल्वर नाइट्रेट का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन आपका ए सही है। पचपन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। थायोकॉल नामक एक संश्लेषित रबर का उपयोग रॉकेट इंजन में ठोस ईंधन के रूप में अन्य पदार्थ के साथ मिश्रित कर किया जाता है। ब्यूना एवं नियोप्रीन नामक संश्लेषित रबर का प्रयोग टायर बनाने में किया जाता है। रबर में सल्फर मिलाकर उसकी कठोरता बढ़ाई जा सकती है। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एक और दो जो है वो बिल्कुल सही है, तीन जो है ये सही नहीं है। छप्पन नंबर निम्नलिखित कथन पर निम्नलिखित पर विचार कीजिए। चमगादड़, कृतक रोडेंट, भालू। उपयुक्त में से किस प्रकार की जंतु को शीत निष्क्रियता की परिघटना का प्रक्षेपण किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक दो और तीन, एक दो और तीन। नागफनी के पौधे में प्रकाश संश्लेषण निम्नलिखित में से किस भाग में होता है? तो नागफनी के पौधे में जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो हो जाएगा जड़ों से। कहाँ से होता है? जड़ों से। ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी उपापचय की क्षमता पर्यावरण के प्रति अनुक्रिया वृद्धि और जनन जैसे जीवन के गुणों को दर्शाने वाली लघुत्तम इकाई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोशिका, ऑप्शन डी। नीचे दिए गए कथनों का सही कथन कौन सा सही है? रुधिर वर्ग ए वाला कोई व्यक्ति रुधिर वर्ग ए तथा रुधिर वर्ग ए बी वाले व्यक्ति को रुधिर दान कर सकता है। और सेकंड क्या है? रुधिर वर्ग ए बी वाला कोई भी व्यक्ति रुधिर वर्ग ए बी और ए बी अथवा ओ वाले व्यक्ति को रुधिर दान कर सकता है। रुधिर वर्ग ओ वाला व्यक्ति किसी भी अन्य रुधिर वाले व्यक्ति को रुधिर दान कर सकता है और रुधिर ओ वाला व्यक्ति किसी भी रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति से रुधिर ले सकता है। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक और तीन सही है।
साठ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन पी नल फिनोटाइप पद का सर्वोत्कृष्ट वर्णन करता है? तो इसका सही आंसर है एक दुर्लभ रक्त जो है ये पी नल फेनोटाइप पद का सर्वोत्कृष्ट वर्णन करता है। निम्नलिखित में से कौन सा हस्तांतरण भुगतान नहीं है? राष्ट्रीय ऋण, ब्याज, सेवानिवृत्त कर्मचारी वेतन, गृहिणी को भुगतान, घरेलू नौकर भुगतान। तो ये इसका घरेलू नौकर का भुगतान जो है वो हस्तांतरण भुगतान नहीं है। प्रोटीन संश्लेषण निम्नलिखित में से किनकी भूमिका होती है? तो प्रोटीन संश्लेषण में डीएनए, आरएनए और राइबोसोम की भूमिका होती है। ऑप्शन आपका बी सही है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस या किन मूल तत्व या मूल तत्वों की हीनता हड्डियों की कमजोरी के लिए उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, कैल्शियम और फॉस्फोरस। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पादप के तने के रूपांतरण का एक संकेत है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आलू में आलू में आंख का पाया जाना। ये लक्षण जो है पादप के तने रूपांतरण का एक संकेत है। ऑप्शन ए सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन नहीं है? पादप हार्मोन जो नहीं है वो एपिनोफ्रिन जो है एक पादप हार्मोन नहीं है। जिब्रेलिन, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन ये तीनों जो है एक पादप हार्मोन है। मानव निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग वायु द्वारा फैला सकता है? तो वायु द्वारा जो फैलता है वो है यक्षमा यानी ट्यूबरक्लोसिस। ऑप्शन आपका बी सही है। नासा का न्यू होराइजन्स नासा का न्यू होराइजन्स मिशन निम्नलिखित में से किसका या किनका अध्ययन करेगा? प्लूटो और चंद्रमा का, क्यूपर बेल्ट में मौजूद पदार्थ का। तो आंसर आपका यही सही है कि ये जो प्लूटो और उस, एक मिनट सॉरी, शनि और उसके चंद्रमा का। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। तो आपका एक और दो जो है वो बिल्कुल सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एस फोर हंड्रेड ट्राइफ रूस द्वारा निर्मित एक लंबी दूरी की मारक क्षमता वाली रक्षा प्रणाली है। स्पाइडर भारत की स्वदेशी तेज अनुक्रिया वाली मिसाइल प्रणाली है। और सी में दिया हुआ है, तीन में दिया है कि मध्य दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली medium range surface to air missile, जिसका नाम M R SAM D R D O तथा इजरायल एरोस्पेस की संयुक्त परियोजना है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो ये बी कथन जो है आपका सही है। बी जो हो जाएगा ये सही है। एक और तीन सही है, एक और तीन सही है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक करेंसी नोट जारी करता है। तो भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो नियत न्यूनतम आरक्षण प्रणाली के अंतर्गत करेंसी नोट जारी करता है। निम्नलिखित में से कौन से उपग्रह इसरो की भू अवलोकन उपग्रह है? तो भू अवलोकन उपग्रह जो है वो इसका तीन और चार, रियोसेट और कार्टोसेट, ये दोनों जो है इसरो का भू अवलोकन उपग्रह है।
निम्नलिखित जैव मंडल आरक्षित क्षेत्रों और उनमें संबंधित राज्य को पहचानिए और सुमेलित कीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D Orissa, sorry option D यहाँ पे दिया हुआ है, एक का बी हो जाएगा। नो, नोकरेक मेघालय, दो का डी सिमलीपाल उड़ीसा, उसके बाद हो जाएगा तीन का ए शेषाचलम आंध्र प्रदेश, शेषाचलम आंध्र प्रदेश, डिब्रू सिखोवा, डिब्रू सुखावा हो जाएगा असम। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सबसे पहले इसे छोटा करते हैं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन यहाँ पे डी होना चाहिए, ऑप्शन डी होना चाहिए। दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, सॉरी इधर है, हाँ, यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन वायुमंडल में ओजोन परत के ह्रास में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मानव तंत्रिका तंत्र के लिए नुकसानदायक है, सीसा का यौगिक अम्लीय वर्षा और कार्बन डाइऑक्साइड ग्रीन हाउस प्रभाव में सर्वाधिक योगदान, ये इसका मिलान सही है, ऑप्शन डी इसका आंसर था। अगला तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि वायुमंडल की निम्नलिखित परतों को पृथ्वी की सतह से ऊर्ध्वाधर व्यवस्थित कीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दो तीन एक चार, दो तीन एक चार। अगला क्वेश्चन है, यह सत्य होगा कि भारत को परिभाषित किया जाए, यह सत्य होगा कि भारत को परिभाषित किया जाए एक श्रम अधिवज्ञ वाले अर्थव्यवस्था के रूप में, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सिक्किम के साथ सीमा साझा करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पश्चिम बंगाल जो है वो सिक्किम राज्य के साथ सीमा साझा करती है। अब नेक्स्ट मैथ का क्वेश्चन है, एक शंकु की ऊंचाई 24 सेंटीमीटर, आधार का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो शंकु का जो है वक्रीय पृष्ठीय क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में क्या होगा? तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका 550 हो जाएगा ऑप्शन बी। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि एक खनिज किसी व्यापारी को 40% के लाभ पर हीरा बेचता है और व्यापारी इसे 25% के लाभ पर ग्राहक को बेचता है। यदि ग्राहक ने इस हीरो को खरीदने के लिए छप्पन लाख रुपए का भुगतान किया तो खनिज को यह हीरा कितने रुपए लाख में मिलेगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बत्तीस। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन जो है इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह हजार। मैथ आप लोग खुद सॉल्व कर लीजिएगा। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन जो है, सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन का भी आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी और एटी नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और एटी वन है कि एक त्रिभुज जिसकी भुजाएं क्रमशः छः सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर तथा 10 सेंटीमीटर के परिवृत्त का क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच सौ पचास बटा सात आंसर होगा। बिरासी बिरासी नंबर क्वेश्चन है कि एक बल्लेबाज बारह पारियों का एक निश्चित औसत तेरहवीं पारी में छियानवे रन बनाता है, जिसके चलते उसके औसत में पाँच रनों की वृद्धि हो जाती है, तो तेरहवीं पारी के बाद उसका औसत क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन सी होना चाहिए, छत्तीस निकल के आएगा। किसी धनराशि पर दो वर्ष के लिए पंद्रह प्रतिशत की दर पर चक्रवृद्धि ब्याज बत्तीस सौ पच्चीस रुपया मिलता है, तो मूल राशि क्या होगा? तो ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, चौरासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। पचासी नंबर क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर पचासी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इकतालीस सौ चालीस पाई वर्ग सेंटीमीटर। छियासी नंबर क्वेश्चन जो है, छियासी नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सतासी सतासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अट्ठासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बारह प्रतिशत। नवासी नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नब्बे नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो निकल के आएगा। और इक्यानवे नंबर क्वेश्चन जो है, ए वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए निकल के आएगा। बिरानवे नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D. Ninety three, ninety three का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नाइन्टी फोर, ये बहुत अच्छी क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग बहुत अच्छे से बनाइएगा। ग्रामवासी, गरीब व्यक्ति और पुरुष का ये क्या करना है, इस वेन आरेख के द्वारा आपको बताना है कि कौन सा इसका आरेख सही होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दी गई आकृति में कितने पतले या तो खिलाड़ी हैं या युवा हैं, लेकिन दोनों दोनों नहीं हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा थर्टी वन। नाइन्टी सिक्स नंबर के निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न का चिन्ह के स्थान पर उत्तर आने वाली संख्या को चुनिए। तो रीजनिंग का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सही आंसर इसका बी, पंद्रह। प्रश्न आकृति को देख के क्या करना है, ये मिरर वाली प्रश्न है और इसको बताना है कि सही जो इसका क्या हो जाएगा। अगर मिरर एम एन पे है तो सही आ, मतलब प्रश्न आकृति जो बनेगा वो किधर बनेगा। तो इस चारों में आपको ऑप्शन ढूंढना है कि कौन सा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा जब हम मिरर को एम एन वाले साइड पे रखते हैं तो। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, एक मिनट, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अब है 98 नंबर क्वेश्चन कि एच टी का भाई है जो कि आर की पत्नी, एस आर का पुत्र और एल का पति, एल टी से किस प्रकार संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका 98 नंबर का ऑप्शन सी हो जाएगा, पुत्र वधु। 99 नंबर क्वेश्चन है, ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है कि नीचे चार संख्या युग्म दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी संदर्भ में एक समान है, तो अलग जो असंगत शब्द, असंगत नंबर जो है उसको आपको चूज करना है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला एंड लास्ट क्वेश्चन है इसका हंड्रेड नंबर कि दिनेश बिंदु ए बी की पूरब की ओर दिशा में आठ किलोमीटर चला, फिर दाहिने मुड़ा, फिर बारह किलोमीटर चला, सी बिंदु की ओर गया, फिर दाहिने मुड़कर चार किलोमीटर चलकर डी बिंदु की ओर गया, फिर दाहिने मुड़कर आठ किलोमीटर चलकर बिंदु ई की ओर चला गया, ई बिंदु से वह बाएं मुड़कर चार किलोमीटर बिंदु एफ की ओर चला गया। तो बताइए उस बिंदु से कितना दूर है जहां से उसने चलना प्रारंभ किया? तो चार किलोमीटर पे दूर होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये हमारा हंड्रेड प्रश्न का सीरीज था जो यहाँ पे समाप्त होगा। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ जो हमारा ऑनलाइन प्रीपेड बैच का होगा। तो चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।